Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे क्लास एट्थ का maths NCERT chapter number 16 playing with numbers, जिसकी exercise 16.1 का question number third. Question number third है हमारे पास, find the values of the letters in the following and give reasons for the steps involve. देखिए यहाँ पर आपको दिया हुआ है फॉर्मेट, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको वैल्यूज फाइंड करनी है ए की, जो भी आपका वेरिएबल है इसकी वैल्यू आपको यहाँ पर फाइंड करनी है। तो सिंपल यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन अप्लाई हो रहा है, ठीक है। बस आपको थोड़ा सा लॉजिक लगाना है, लॉजिकल क्वेश्चन से ये पूरा चैप्टर एक तरह से लॉजिकल है। तो यहाँ पर अपने लॉजिक का, अपने दिमाग का यूज़ करके आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। देखिए यहाँ पर जो है ए है, फिर यहाँ पर भी ए है और यहाँ पर भी। आपको पता है मल्टीप्लिकेशन हम कैसे करते हैं, जैसे कोई भी है ऐसे 32 है ना, और उसको मल्टीप्लाई करना है मान के चलिए 5 से, तो हम कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, तो वैल्यू लेके आते हैं। सिमिलरली यहाँ पर भी ऐसा ही कुछ दिया हुआ है, ठीक है। हमें क्या करना है, ए को जब ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर क्या आ रहा है, ए आ रहा है। क्या हो रहा है यहाँ पर, ए को जब हम ए से मल्टीप्लाई करें तो ए ही आना चाहिए। मतलब कहने का मतलब यह है कि जब आपको यहाँ पर कोई डिजिट होगी, उस डिजिट को यहाँ पर उस डिजिट से मल्टीप्लाई करने पर, मतलब सेम डिजिट है, अगर यहाँ पर टू है तो यहाँ पर भी टू है, यहाँ पर थ्री है तो यहाँ पर भी थ्री है, ठीक है। सेटिस्फाइड होना चाहिए आपका बस। तो यहाँ पर जब सेम डिजिट है और सेम डिजिट को जब मल्टीप्लाई करते हैं तो वो वही डिजिट यहाँ पर आना चाहिए। तो आप बताइए, देखिए अगर मैं यहाँ पर वन रखता हूँ, मान के चलिए यहाँ पर मैंने वन रखा, तो वन को, और फिर यहाँ पर वन है तो यहाँ पर भी ए है, मतलब वन है, तो वन को वन से मल्टीप्लाई करने पर वन ही आ रहा है, तो सेटिस्फाइड हो रहा है हमारा वन, कोई दिक्कत नहीं है। चलो यहाँ पर हो सकता है हमारा वन हो, देखो अभी मैं वन को पूरा क्लियर नहीं कर रहा हूँ, चलो वन आ गया, ए मान के चलते हैं कि ए की वैल्यू हमारी क्या आ गई, वन आ गई। अब देखो अगर ए की वैल्यू यहाँ पर वन है तो फिर वन को किससे मल्टीप्लाई करूंगा, इस वन से मल्टीप्लाई करूंगा। पहले तो मैं इसको इससे मल्टीप्लाई करूंगा, मल्टीप्लिकेशन में ऐसे ही तो करते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई करूं तो यहाँ लिखते हैं कैरी वेरी भी आता है तो ऊपर लगाते हैं, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं। तो चलो ए को ए से मल्टीप्लाई किया, मतलब हमने ए को लेट किया था कि ये वन हो सकता है, तो वन को ए यहाँ पर भी वन ही है, तो वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ही आ रहा है, बिल्कुल ये सेटिस्फाइड हो रहा है अभी तक तो, ठीक है। अब यहाँ पर अगर वन है हमारा तो वन को अब इससे मल्टीप्लाई भी करेंगे, तो वन को अगर वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, वन ही आएगा। तो यहाँ पर हमारा क्या होना चाहिए था, यहाँ पर नाइन की जगह पे वन होना चाहिए था, जब तो ये वन सेटिस्फाइड कर जाता, लेकिन यहाँ पर क्या है, नाइन है। इसका मतलब है कि जो हम लेट कर रहे हैं यहाँ पर वन, वो गलत है। आ गई बात समझ में। चलिए तो वन तो हमारा सेटिस्फाइड नहीं हो पा रहा है। अब देखिए अगर आप टू रखोगे तो देखो यहाँ पर टू रखोगे, यहाँ पर टू रखोगे तो टू इंटू टू कितना होता है, फोर, तो यहाँ पर हमारा फोर आ जाएगा, जबकि आना कितना चाहिए, यहाँ पर टू ही आना चाहिए, सेम आने चाहिए डिजिट्स पूरी, ठीक है। वन में तो सेटिस्फाइड हो रही थी लेकिन आगे जाके सेटिस्फाइड नहीं हो रही है, तो टू हमारा सेटिस्फाइड हो ही नहीं रहा है शुरू में। फिर हम थ्री रखेंगे तो थ्री इंटू थ्री करेंगे नाइन, तो यहाँ पर नाइन आ रहा है, तो थ्री भी सेटिस्फाइड नहीं होगा। ऐसे ही हम अगर फोर करेंगे तो देखो फोर और फोर, फोर फोर या सिक्सटीन होता है, सिक्स आ रहा है, तो ये भी सेटिस्फाइड नहीं होगा। ऐसे ही हम फाइव रखेंगे तो फाइव इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव होता है, तो यहाँ पर यूनिट डिजिट हमारी फाइव बन रही है, तो सेटिस्फाइड हो रहा है। देखो जब मैं फाइव रखूँगा, है ना, फाइव सेटिस्फाइड हो रहा है, तो फाइव को जब मैं फाइव से मल्टीप्लाई करूँगा तो फाइव इंटू फाइव कितना होता है, ट्वेंटी फाइव। तो देखो यूनिट डिजिट हमारी फाइव, तो ये तीनों फाइव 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 बन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो ट्वेंटी फाइव आया तो टू हमारा कैरी आया तो टू हमारा यहाँ आएगा। अब यहाँ पर कितना है फाइव, फाइव इंटू वन भी करूँगा मैं तो फाइव इंटू वन करूँगा तो कितना आएगा फाइव, फाइव और टू हमारा अगर कैरी है तो फाइव प्लस टू करूँगा तो सेवन आएगा, आएगा सेवन। तो यहाँ पर हमारा क्या होना चाहिए था सेवन, जबकि यहाँ पर क्या है नाइन। इसका मतलब है कि ये फाइव भी हमारा सेटिस्फाइड नहीं हो पा रहा है। बात आ गई समझ में, ये फाइव भी हमारा सेटिस्फाइड नहीं हो पा रहा है। चलिए अब क्या करेंगे, आगे सिक्स को रखेंगे, ठीक है। अब ध्यान रखना आपको सेटिस्फाइड पूरा करना है, ऐसा नहीं कि आपने वन को करा, हाँ भैया मैच खा रहा है चलो आंसर, नहीं, पूरा आपको सेटिस्फाइड करना है। अब देखो आप सिक्स को रखोगे तो सिक्स को रखते तो सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई करते तो थर्टी सिक्स आता है, जी हाँ, तो थर्टी सिक्स आ रहा है तो सिक्स भी यूनिट डिजिट आ रही है, तो पूरा सिक्स सिक्स बन रहा है। देखो सिक्स को जब सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो थर्टी सिक्स आता है, थर्टी सिक्स आता है तो पूरा सिक्स सिक्स बन रहा है और थ्री हमारी कैरी जा रही है, जा रही है तो थ्री हमारी यहाँ पर क्या हो जाएगी, कैरी हो जाएगी। अब यहाँ पर क्या है, हमने सिक्स रखा, सिक्स इंटू वन करेंगे तो सिक्स आएगा, सिक्स प्लस थ्री करेंगे, कैरी है हमारी थ्री, सिक्स प्लस थ्री करेंगे तो नाइन आएगा। बिल्कुल ये सेटिस्फाइड हमारा कर रहा है, क्या सेटिस्फाइड कर रहा है, सिक्स हमारा सेटिस्फाइड कर रहा है। इसका मतलब है कि यहाँ पर ए की वैल्यू क्या होगी हमारी, सिक्स होगी, ठीक है। ए की वैल्यू हमारी क्या होगी यहाँ पर सिक्स होगी, ठीक है। ये मैंने आपको करके दिखा दिया। अब हम कैसे करेंगे यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व, तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। ये तो आ गया हमारे कि ए की वैल्यू जो होगी वो सिक्स होगी, तो हमने पुट करी वैल्यूज, तो ऑन पुटिंग, ठीक है, क्योंकि आपको स्टेप्स लिखने हैं, तो ऑन पुटिंग ए की वैल्यू हमने वन रखी, टू रखी, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, इस तरीके से हमने वैल्यू रख के देखी, ठीक है, एंड सो ऑन, ऐसे वैल्यू रखी तो हमें मिला वी गेट, क्या मिला हमें, हमें मिला ए इंटू ए, मतलब ए इंटू ए मतलब सिक्स इंटू सिक्स जाकर मिला हमें थर्टी सिक्स मिला। सिक्स करने पर हमारे को सेटिस्फाई सेटिस्फेक्शन मिली, सेटिस्फाइड मिला, ठीक है। तो third three six into six हमने करा थर्टी सिक्स, इन विच जिसके अंदर आपको क्या मिला, ones place unit digit, unit digit जो मिली, यूनिट डिजिट इज सिक्स, ठीक है। देयरफॉर हम कह सकते हैं जो ए होगा वो कितना होगा हमारा, सिक्स होगा। क्लियर है। चलिए hence hence A is equals to six. Clear है बात। चलिए तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.